अस्सलामुअलैकुम डियर व्यूअर्स और मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फ़ज़ल से ठीक होंगे। जी तो व्यूअर्स, जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि फरवरी का महीना चल रहा है और 5 फरवरी को पूरी दुनिया KASHMIR DAY मनाती है। इसी मुनासबत से पिछले साल मैंने एक नज़म पढ़ी थी जिसका नाम था kashmir का नोहा। सो आज मैं दोबारा वही नज़म पढ़ने जा रही हूँ। फ़र्क सिर्फ इतना है कि तब मैंने वो नज़म देख के पढ़ी थी और वो मेरी पहली वीडियो थी जिसके अंदर मैंने काफ़ी सारे कट्स लगाए थे और एडिट हुई थी, लेकिन इस बार I have learned it by heart. So इस नोहे को मुकम्मल देखिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। kashmir का नोहा 75 लाख के बदले जिसे अफरंग ने एक डोगरा राजा को बेचा था, 72 साल पहले फिर महाराजा हरि सिंह ने उसी kashmir का जब गासिबों से तय किया सौदा, तो इसकी वादियों, दर्रों, पहाड़ों, आबशारों का बदन आज़ाद होता था। हवा जब गुनगुनाती थी, ना कोई जबर होता था ना इस्तिबदाद होता था। यहाँ पर सब रुतों का बागपन आज़ाद होता था। यहाँ जो लोग जिंदा थे, हकीकत में वो जिंदा थे। कोई मर जाए तो उसका कफन आज़ाद होता था। 75 लाख के बदले जिसे अफरंग ने एक डोगरा राजा को बेचा था, 72 साल पहले फिर महाराजा हरि सिंह ने उसी kashmir का जब गासिबों से तय किया सौदा, तो गुलो लाला से उसकी सुबह और शामें महकती थी। चुनारों की बुलंदी पर हंसी चिड़ियाँ चहकती थी। यहाँ पर नीलोफर के फूल हर पल मुस्कुराते थे। यहाँ पर ज़ाफ़रानी खेत सौ जादू जगाते थे। यहाँ पर सोने जैसी रोशनी सूरज लुटाता था। यहाँ पर चांद तारे नूर की चादर बिछाते थे। यहाँ के बासियों पर अहले जन्नत रश्क करते थे। यहाँ के रंग तस्वीरें जहाँ में रंग भरते थे। यहाँ पर आसमान से नूर के पैकर उतरते थे। यहाँ पर पा बजोला उन दिनों मौसम ना होते थे। यहाँ पर पा बजोला उन दिनों मौसम ना होते थे। परिंदे भी गले से झील के लग कर ना रोते थे। फिजाएं उन दिनों वाकिफ ना थी बारूद की बू से। यहाँ के रहने वाले बेखबर थे जंग की हू से। 75 लाख के बदले जिसे अफरंग ने एक डोगरा राजा को बेचा था, 72 साल पहले फिर महाराजा हरि सिंह ने उसी kashmir का जब गासिबों से तय किया सौदा, तो नीलम और जहलम की कोई भी लहर कैदी थी ना पानी सुर्ख होता था और इस वादी का हर बासी खुशी की फसल बोता था। यहाँ के लैला ज़ारों से शिफा पाते थे सभी रोगी। यहाँ की चांदनी रातों के आशिक थे सभी जोगी। पहाड़ों पर हजारों साल से रहते हुए चश्मे, उन दिनों बेखौफ थे बहते हुए चश्मे। कोई रुए ज़मीं पर इनका हमसर था न सानी था।
कि इन चश्मों का फिरदौस बरी सा पाक पानी था। यहाँ पर सूफ़ी बुलबुल शाह के थे मानने वाले, यहाँ थे कलमा गो आले नबी पहचानने वाले। बफैज़ शाह हमदानी यहाँ के साकना तौहीद को थे जानने वाले, कि जिन पर बुत परस्तों और मुशरिक सामराजों ने गुलामी में जकड़ने के लिए ऐसे सितम ढाए कि जिन पर नाजियों का आज होलोकास्ट शर्माए। मगर ये बात अब तय है, बदलते चाहे आइनो कानून ये गासिब, लगाकर कर्फ्यू वीरान कर दे सारी वादी को, जला दे ज़ाफ़रा ज़ारों को चाहे लाला ज़ारों को, लहू कश्मीरियों का चाहे सब दरियाओं में भर दे, चिनारों आबशारों और झीलों को फना कर दे, या फिर बारूद से सब सब्ज़ादारों को खंडर कर दे। यह गासिब जैसी भी क़यामत अब बपा कर दे, मगर ये बात अब तय है, अली गिलानी के kashmir ने आज़ाद होना है, उमर फ़ारूक के kashmir ने आज़ाद होना है, मलिक यासीन के kashmir ने आज़ाद होना है, बुरहान वानी के kashmir ने आज़ाद होना है और इस्माइल के kashmir ने आज़ाद होना है, मेरे और आपके kashmir ने आज़ाद होना है। हमेशा के लिए अब ख़त्म इस्तिबदाद होना है, जो गासिब और काबज़ है उसे बर्बाद होना है, उसे बर्बाद होना है। सो व्यूअर्स, ये था मेरा kashmir का नोहा। उम्मीद करती हूँ कि आपको पसंद आया होगा। रिक्वेस्ट आपसे यही है कि अपने फैमिली मेम्बर्स और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। आपको एक और बात बताती चलूँ कि मैंने आज़ाद kashmir के अंदर एक वैली है जिसका नाम है नीलम वैली, जिसको मैंने आलमोस्ट पूरा एक्सप्लोर किया है, जिसकी काफ़ी सारी वीडियोस मैं जल्द ही पोस्ट करूँगी और अपने फैमिली पेज यानी मरी वेदर पे भी अपडेट करूँगी, तो देखना मत भूलिएगा। स्टे ब्लेस्ड, खुश रहें, खुश रखें। अल्लाह हाफिज़।